दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत है Golden Pathshala में। दोस्तों आज की इस वीडियो में कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक परीक्षा 2024 विषय पर्यावरण का प्रश्न पत्र हल करेंगे। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हमने एक एक प्रश्न को अच्छे से हल कराया हुआ है, तो आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए जरूर देखेगा। आप सभी को वीडियो जरूर पसंद आएगा और आपकी परीक्षा के दृष्टि से मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न जो है रखे गए हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले दो घंटे का टाइम आपको मिलेगा और 50 का पूर्णांक रहेगा। जीपीएस कोड का प्रश्न पत्र है। अगर आपके स्कूल में इस कोड का प्रश्न पत्र आता है तो सेम यही प्रश्न पत्र आएगा। आइए देखते हैं। नोट दिया गया है कि सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। प्रश्न नंबर एक है बहुविकल्पीय प्रश्न। इसके अंतर्गत आपको पांच क्वेश्चन मिलेंगे जो बहुविकल्पीय हैं, अर्थात चार विकल्प दिए गए हैं, कोई एक विकल्प सही है और उस विकल्प को अपनी कॉपी पर लिखना होगा। इसके लिए आपको पाँच अंक मिलेंगे, अर्थात एक क्वेश्चन के लिए एक अंक निर्धारित है। तो का प्रश्न है, पौधे की पत्तियां हरे रंग की किसके कारण होती हैं? ऑप्शन देख लीजिए, सूर्य का प्रकाश, जड़, माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोफिल। तो पत्तियों का हरा रंग ये क्लोरोफिल के कारण होता है, जिसको हम पर्णहरिम कहते हैं। तो द आंसर इसका बिल्कुल सही जवाब है। खा नंबर क्वेश्चन है, चना मटर की गांठों में पाया जाने वाला जीवाणु है। ऑप्शन है रसेरिया कोलाई, एजेटोबैक्टर, राइजोबियम या क्लोरिस्टेडियम। तो इसका सही जवाब हो जाएगा राइजोबियम जीवाणु पाया जाता है। जो भी फली वाले जो फसलें होती हैं उनकी जड़ों में राइजोबियम जीवाणु होता है, जो नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करता है। इससे जो है जो मृदा की उर्वरा शक्ति है वो बढ़ जाती है। गा प्रश्न है, आधुनिक संचार का माध्यम है कबूतर, इंटरनेट, पत्र या इनमें से कोई नहीं। तो इंटरनेट आधुनिक युग में जो है संचार का माध्यम होता है। पुराने समय में कबूतर का इस्तेमाल होता था। घा प्रश्न है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या मध्य प्रदेश। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर पूछे तो वो राजस्थान हो जाता है। अगर ये पूछे कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो उत्तर प्रदेश। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश और क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है। अंगा प्रश्न है, पहले के समय संदेशवाहक के रूप में किस पक्षी का उपयोग किया जाता है? गौरैया, कबूतर, कोयल या मोर। तो कबूतर को जो है संदेशवाहक के रूप में प्रयोग किया जाता था। इसके बाद है प्रश्न संख्या दो, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पांच प्रश्न हैं जो कि पाँच नंबर के हैं। सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए की आवश्यकता होती है? तो सूक्ष्म जीवों को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी की आवश्यकता होती है, तो यहाँ पर लिख देंगे सूक्ष्मदर्शी। ठीक है। इसके बाद है, शीत ऋतु में किसान की फसल बुआई करते हैं, अर्थात जो शीत ऋतु में किसान होते हैं वो रबी की फसल की बुआई करते हैं। ठीक, तो यहाँ पर देंगे रबी की फसल की बुआई करते हैं, आपका ये पूरा हो जाएगा। मनुष्य के शरीर में कुल 206 हड्डियाँ होती हैं, यहाँ पर देखिएगा 206 हड्डियाँ होती हैं। आलू, कंद, अदरक के रूपांतरण हैं, तो आलू, अदरक और ये कंद, ये तना का रूपांतरण होता है, तने का रूपांतरण है या तना का रूपांतरण है, ऐसे आप इसको लिख देंगे। विद्यालय पर्यावरण का हिस्सा है, तो विद्यालय एक जो है सामाजिक पर्यावरण का हिस्सा है। ठीक, विद्यालय क्या है? सामाजिक पर्यावरण का हिस्सा है, तो इसको लिख दीजिएगा इस प्रकार से। तीन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित के सामने सही अथवा गलत का निशान लगाइए। सही गलत में आपको पाँच अंक मिलेंगे और पाँच क्वेश्चन दिए गए हैं। तेलंगाना राज्य की राजधानी हैदराबाद है, तो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है तो सही जवाब हो जाएगा। सड़क पर अपने दाहिने ओर से चलना चाहिए, बिल्कुल नहीं, हमको सड़क पर बाईं तरफ चलना होता है, तो ये गलत दिया गया है। अपशिष्ट पदार्थों से हमारा पर्यावरण प्रदूषित होता है, ये भी सही दिया गया है। हमारी पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है, तो ये भी आपका सही है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं। अंगा दिया है गेहूं तथा धान बहुवर्षीय पौधे हैं, तो गेहूं और धान जो होते हैं एक साल के अंदर ही हो जाते हैं, यानी लगभग पाँच महीने का टाइम होता है, तो ये बहुवर्षीय तो नहीं हुए, एक वर्षीय होते हैं, तो ये गलत दिया गया है। मिलान कीजिए, तो सही जोड़े बनाना है, खंड का को खंड खा से मिलाना है। मुर्गी पालन पोल्ट्री फार्म, ठीक, पोल्ट्री फार्मिंग से मिला दीजिए। एच आई वी ये वायरस होता है एड्स का। इसके बाद भूकंप, तो भूकंप एक प्राकृतिक आपदा है, इसमें मिला दीजिए। द्विलिंगीय जंतु, तो द्विलिंगीय जंतु कौन सा है? केचुआ है, आप इसको मिला दीजिए। गंगा तथा यमुना नदी का संगम, ये है आपका प्रयागराज में। तो इस प्रकार से आप मिलान करेंगे तो पूरे पाँच अंक आपको मिलेंगे। इसके बाद है नेक्स्ट प्रश्न पाँच नंबर, अति लघु उत्तरीय प्रश्न। इसमें आपको देखो एक शब्द में या एक लाइन में आंसर आपका हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कुल कितने जिले हैं? तो उत्तर प्रदेश में कुल पचहत्तर जिले हैं, लिख दीजिएगा। खा प्रश्न दिया गया है कि मानव जनित दो आपदाओं के नाम बताइए। तो मानव जनित आपदाएं कौन कौन सी हो जाएंगी? तो आप लिख सकते हो परमाणु विस्फोट, सड़क दुर्घटनाएं, आग, है ना, ये सारी जो घटनाएं होती हैं ये मानव जनित आपदाएं होती हैं। आग लगना, परमाणु का विस्फोट होना और सड़क दुर्घटनाएं होना, ये सभी मानव जनित आपदाएं होती हैं। पृथ्वी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस प्रत्येक वर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है, 22 अप्रैल। पौधे के अंकुरण के लिए आवश्यक दशाएं क्या हैं? तो पौधे को अंकुरण के लिए आवश्यक दशाएं कौन कौन सी होती हैं? तो इसमें आप लिख दीजिएगा पौधे के अंकुरण के लिए ताप, नमी और मिट्टी की आवश्यकता होती है। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है पाँच जून को मनाया जाता है। पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। छः नंबर प्रश्न है जो कि लघुत्तरीय प्रश्न है, इसमें आपको पंद्रह अंक मिलेंगे, तीन नंबर का एक प्रश्न है। का नंबर प्रश्न है, पर्यावरण की परिभाषा लिखिए। तो पर्यावरण की परिभाषा आप कैसे लिखेंगे? तो आप लिखिएगा, जल, वायु, प्रकाश, मिट्टी, पौधे आदि जिनसे हम चारों ओर घिरे हैं, ये सभी एक साथ मिलकर हमारा पर्यावरण बनाते हैं। या यूँ कह लें कि हमारे आसपास पाए जाने वाले प्रभावकारी कारकों को ही पर्यावरण कहते हैं। तो इस प्रकार से भी आप परिभाषा बना सकते हैं। खा नंबर प्रश्न है, जल के कौन कौन से स्रोत हैं? तो जल के स्रोतों की अगर बात करें तो जल जो है तीन प्रकार से आपको मिलता है। पहला है आपका धरातल, धरातलीय जल, यानी जो धरातल के ऊपर जल पाया जाता है। दूसरा भूमिगत जल स्रोत, तो भूमिगत, भूमि के अंदर जल भरा हुआ है उसको भूमिगत जल कहते हैं। और तीसरा हिमनद के रूप में, अर्थात जो पर्वतों पर बर्फ़ है उस पर जमी हुई बर्फ़ आपको पानी के रूप में मिल जाती है। तो आप इस प्रकार से इसको डिस्क्राइब करके लिख सकते हो। भूमि से प्राप्त होने वाले किन्हीं पाँच पदार्थों के नाम, तो इसमें आपको लिख देना है सब्जियाँ होती हैं, औषधियाँ होती हैं, फल फूल मिलते हैं, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। लकड़ियाँ मिलती हैं। वनों से प्राप्त होने वाले औषधियों के नाम बताइए। तो वनों से प्राप्त होने वाली औषधियाँ, बहुत सारी जो औषधियाँ होती हैं हम लोग प्रयोग करते हैं उनको, और सारी वन से ही प्राप्त होती जड़ी बूटियाँ वगैरह। जैसे कि आप नीम की पत्तियों का इस्तेमाल करते हैं तो नीम की पत्ती लिख दीजिए। ईसबगोल के बीज होते हैं जिनकी भूसी इस्तेमाल की जाती है। सिनकोना की छाल प्रयोग की जाती है। जामुन के बीजों का चूर्ण बनाया जाता है जो पेट के लिए लाभदायक होता है। यूकेलिप्टस का तेल प्रयोग होता है और मुलेठी की जड़ें प्रयोग होती हैं। तो ये सारे जो है चीज़ें आप ले सकते हो उसमें। पशुओं के मृत शरीर को कौन कौन से जीव खाते हैं? तो पशुओं के मृत शरीर को सियार, लोमड़ी, लकड़बग्घा और गिद्ध, ये सारे जीव खाते हैं, चील। इसके अलावा सात नंबर प्रश्न है जो पाँच अंक आपको देगा और ये थोड़ा सा लंबा प्रश्न होगा। सौर ऊर्जा हमारे जीवन के लिए क्यों आवश्यक है? तो इसको आप आसानी से लिख सकते हैं। और दूसरा अथवा में दिया गया है, चाहे आप ऊपर वाला करें या फिर नीचे वाला, कोई भी एक आपको करना है। आहार जाल किसे कहते हैं, उदाहरण से समझाइए। तो आहार जाल क्या है? तो आहार जाल की परिभाषा आप इस प्रकार से लिखिएगा, किसी पारिस्थितिकी तंत्र में उपस्थित विभिन्न आहार श्रृंखलाएं एक दूसरे से संबंध होकर एक जाल रूपी संरचना का निर्माण करती हैं, जिसे आहार जाल कहते हैं। अब इसको आप थोड़ा सा उदाहरण के माध्यम से प्रस्तुत कर सकते हैं कि जैसे जो आपके पौधे होते हैं तो पौधों को कौन खाता है? तो पौधों को मान लो खाया टिड्डे ने, टिड्डा जो होता है उसको वो पौधे खाता है, और टिड्डा को कौन खा जाता है? मेढक खा जाता है। और मेढक को कौन खाता है? सांप खा जाता है। और सांप को कौन खाता है? तो ये खा जाता है, चील खा जाती है। तो इस प्रकार से ये जो है पूरी एक खाद्य श्रृंखला बन गई, ठीक, जिसको आहार श्रृंखला कहते हैं। तो इस प्रकार से ये एक उदाहरण के माध्यम से आप इसको समझा सकते हो। तो ये रहा बच्चों आपका वीडियो जो पर्यावरण से संबंधित था और ये क्लास सिक्स के लिए है। इसी प्रकार से और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। इसके अलावा हमारे चैनल के माध्यम से NMMS की तैयारी करवाई जाती है। इसके अलावा नवोदय विद्यालय क्लास सिक्स और क्लास नौ के लिए भी बहुत सारे प्लेलिस्ट और वीडियो आपको मिल जाएंगे। तो इसके लिए भी आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हो। पेपर हो जाने के बाद आप लोग NMMS EXAM यानी राष्ट्रीय आयु एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से अच्छे से आप कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।